Hello friends, welcome to online study bites. This is Pratiksha और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की Answer key जारी हो चुकी है और आपको किसी प्रश्न पर आपत्ति है तो 11 जनवरी आखिरी तारीख है आपत्ति दर्ज करने की। तो आपत्ति जो जिन प्रश्नों पर की जा सकती है तो ऐसे प्रश्नों की संख्या 16 है और उन प्रश्नों की सूची हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं कि कौन-कौन से प्रश्न हैं जिन पर आपत्ति दर्ज की जा सकती है और वह प्रश्न विवादित प्रश्नों में से हैं। तो चलिए देख लेते हैं कौन से वह 16 प्रश्न हैं जिन पर आपत्ति दर्ज की जा सकती है। तो फ्रेंड्स, अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। प्लेलिस्ट में जाके डाउनलोड कीजिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप और सर्च कीजिए Pratiksha Acharya, तो वहाँ पा सकते हैं आप सभी अपडेट्स मेरे कोर्सेज के बारे में, देख सकते हैं मेरे सारे लेसन्स और स्लाइड्स डाउनलोड करके देख सकते हैं उनको ऑफलाइन। तो अभी कीजिए डाउनलोड अनअकैडमी लर्निंग। तो ये वो विवादित प्रश्न हैं जिन पर आपत्ति दर्ज की जा सकती है, जिसमें पहला प्रश्न है श्वास छिद्र का उपयोग श्वास के लिए किसके द्वारा किया जाता है। तो Answer key में इसका आंसर तिलचट्टा दिया हुआ है, लेकिन इसका आंसर फिश और तिलचट्टा दोनों ही सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाथपंथ नामक संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे। इसका आंसर मत्स्येंद्र नाथ दिया हुआ है Answer key में, लेकिन इसका आंसर गोरखनाथ और मत्स्येंद्र नाथ दोनों ही सही होगा, क्योंकि SCERT में गोरखनाथ जो है मत्स्येंद्र नाथ के शिष्य हैं और नाथ संप्रदाय के आरंभकर्ता माना जाता माने जाते हैं। ये लिखा हुआ है SCERT की बुक में गोरखनाथ जी के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं, दूस-, तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। कांचीपुरम में कैलाश मंदिर जिसकी भीतरी दीवारों में रंगों से मूर्तियां बनवाई गई हैं, किसने बनवाया है? ये जो क्वेश्चन है वो आउट ऑफ सिलेबस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पैम होता है, अवांछित संदेश भी होता है और प्रोटोकॉल भी, दोनों ही आंसर सही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the number of vowel and consonant sound in English is indicated respectively by. तो ये क्वेश्चन भी आउट ऑफ सिलेबस है, क्योंकि आप देखेंगे लैंग्वेज के जो तीनों ही हैं, हिंदी और संस्कृत और इंग्लिश, उसमें आपको सिर्फ ग्रामर और कॉम्प्रिहेंशन या अपठित गद्यांश और पद्यांश के बारे में ही दिया हुआ है और इसके अलावा कोई और क्वेश्चन के बारे में और किसी टॉपिक के बारे में नहीं दिया हुआ, और फिर भी ये क्वेश्चन दिया हुआ है, तो ये क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस माना जा सकता है। नेक्स्ट है, भारत में गरीबी का आकलन किस आधार पर किया जाता है? इसके भी दो आंसर सही हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, पढ़ने और लिखने की अक्षमता है। तो पढ़ने और लिखने की अक्षमता जो आंसर दिया हुआ है वो डिसलेक्सिया दिया हुआ हुआ है, लेकिन जो लिखने की क्षमता होती है वो डिसलेक्सिया होती है, सॉरी पढ़ने की जो क्षमता होती है वो डिसलेक्सिया होती है, लेकिन पढ़ने और लिखने की अक्षमता जो होती है वो डिस्प्रेक्सिया होती है। तो ये क्वेश्चन भी गलत है, आंसर इसका गलत दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्गरेट मीड के अनुसार वैयक्तिक भिन्नताओं के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति के प्रतिपादक हैं, तो आंसर इसका सही जो है वो है क्लार्क हल। क्वेश्चन नंबर टेन है, हसंती में किंत और शर्त दोनों ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैक्षिक प्रशासन की परिभाषा परिभाषा इसका जो आंसर है वो है एस एन मुखर्जी। नेक्स्ट, तुम मांसहीन तुम रक्तहीन वाला जो क्वेश्चन है वो भी विवादित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए बी की बहन, इसका सही उत्तर दोहिता होगा ना कि पौत्री, और ये क्वेश्चन भी आउट ऑफ सिलेबस है क्योंकि आप देखेंगे जो आपको रीजनिंग दिया हुआ है सिलेबस में उसमें ब्लड रिलेशन का टॉपिक नहीं दिया हुआ है और ये जो क्वेश्चन है वो ब्लड रिलेशन से संबंधित है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है एन एफ आई आर वाला, इसमें एफ आई आर जो लिखा है वो गलत तरीके से लिखा है, क्वेश्चन ही गलत है। एफ आई आर जो होता है वो इस तरह से लिखा जाता है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इनफ में जो एडवर्ब आंसर दिया है ये एडजेक्टिव भी होगा, तो दोनों ही आंसर सही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हिड और हिडन दोनों ही पास्ट टेंस हैं, यानी कि जो आ, आपको बताना था उसका पास्ट टेंस हाइड का, तो आंसर होगा हिड और हिडन दोनों ही होगा। और ये डिक्शनरी में आप देख सकते हैं, डिक्शनरी में आप हाइड देखिए, वहाँ पर आपको पास्ट में हिड और हिडन दोनों ही लिखा दिखाई देगा। और इन चीज़ों के साक्ष्य भी मौजूद हैं, अगर आप साक्ष्य आते हैं तो थोड़ी देर में एक और वीडियो प्रोवाइड करवाया जाएगा जिसमें आपको साक्ष्य भी दिए होंगे, जिनको आप पीडीएफ के तौर पर डाउनलोड कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। कमेंट में ज़रूर बताएं और कोई क्वेश्चन आपको लगता है कि विवादित है तो उस पर भी आप अपना व्यूज़ दे सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं। अभी के लिए bye bye, take care and thanks for watching.